हेलो स्टूडेंट, मैं Deeksha, welcome to my YouTube channel, जिसमें हम पढ़ रहे हैं फरवरी 2023 के करंट अफेयर को, जो विजन आईएएस की मैगजीन पर आधारित है, जिसमें अभी तक हमने दो मेजर टॉपिक को कंप्लीट कर लिया है। अब हमारा आज का तीसरा टॉपिक रहेगा अर्थव्यवस्था के बारे में। इसके अंतर्गत पहला टॉपिक आता है ईएसजी मानदंडों पर विनियामकीय ढांचा। चलिए तो इसके बारे में पढ़ते हैं कि यह फ्रेमवर्क क्या होता है, इससे संबंधित तथ्य के बारे में देखते हैं और इनकी जो प्रारूपित संरचना है उसके बारे में विस्तृत परिचर्चा करते हैं। इसके अंतर्गत सुर्खियों में क्यों रहा है, सेबी ने पर्यावरण और सामाजिक और गवर्नेंस मानदंडों को विनियामकीय ढांचे पर सार्वजनिक टिप्पणियों पर एक परामर्श पत्र जारी किया है। किसके द्वारा परामर्श पत्र जारी किया गया है? सेबी के द्वारा ईएसजी के मानदंडों को विनियामकीय ढांचे को सार्वजनिक टिप्पणियों के परामर्श के संदर्भ में। गौरतलब है कि सेबी ने मई 2022 में नवनीत मुनोत को अध्यक्षता में ईएसजी सलाहकार समिति का गठन किया था। कब इस समिति का गठन किया गया था? 2000 मई 2022 में। किसकी अध्यक्षता में? नवनीत मुनोत की। समिति को ईएसजी से संबंधित प्रकटीकरण, ईएसजी रेटिंग, ईएसजी निवेश के लिए विनियामकीय ढांचे को सुव्यवस्थित करने हेतु सिफारिश करने का काम सौंपा गया था। इस समिति के आधार पर सेबी ने ईएसजी रेटिंग प्रदाताओं के लिए भी एक विनियामकीय ढांचा जारी किया है। तो इसने विनियामकीय ढांचा किसके लिए जारी किया है? यह सेबी ईएसजी रेटिंग प्रदाताओं के लिए जारी किया गया। अब इसके संदर्भ में इसका एक फ्रेमवर्क देख लेते हैं कि इसका इम्पोर्टेंस किस किस क्षेत्र में रहता है। इसके संदर्भ में जैसे पहला आता है पर्यावरणीय लाभ प्रदान करना। इसका ईएसजी का फ्रेमवर्क का महत्व है पर्यावरणीय लाभ प्रदान करना, जलवायु परिवर्तन के मुद्दों के प्रति जागरूक बनाने की मदद करना, संधारणीय तरीकों को अपनाने के लिए व्यवसायों को प्रेरित करना, सामाजिक समावेशन और कल्याण को बढ़ावा देना, उत्पादकता में वृद्धि और लागत में कमी करने में मदद करना, बेहतर न्यायसंगत निवेश रिटर्न प्रदान करना, यह कंपनियों की सार्वजनिक स्थिति को बेहतर करता है। तो इसका जो इम्पोर्टेंस है किसके क्षेत्र में? पर्यावरणीय लाभ प्रदान करने के संदर्भ में, जलवायु परिवर्तन के मुद्दों के प्रति जागरूक बनाने की मदद के संदर्भ में, संधारणीय तौर तरीकों को अपनाने के लिए व्यवसायों को प्रेरित करने के संदर्भ में, सामाजिक समावेशन और कल्याण को बढ़ावा देता है, उत्पादकता में वृद्धि और लागत में कम करने में मदद करता है, बेहतर न्याय संगत निवेश रिटर्न प्रदान करता है और यह कंपनियों की सार्वजनिक स्थिति को बेहतर करता है। इसके संदर्भ में इसका इम्पोर्टेंस है। अब ईएसजी के बारे में इसके कुछ पहलू हैं, जैसे एक एनवायरमेंटल पहलू भी है और इसके सोशल पहलू भी हैं और गवर्नेंस पहलू भी हैं। तो इसके एनवायरमेंटल पहलू के अंतर्गत देखते हैं कि जलवायु परिवर्तन, ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन, जैव विविधता हानि, वनों की कटाई, प्रदूषण, ऊर्जा दक्षता एवं जल प्रबंधन पर डेटा रिपोर्टिंग की आवश्यकता को लागू करता है। सोशल पहलू के अंतर्गत है कर्मचारी सुरक्षा, काम करने की स्थिति, विविधता, समता, समावेशन, नैतिक प्रचार और भेदभाव के खिलाफ पहलू को डेटा रिपोर्टिंग की आवश्यकता को लागू करता है। गवर्नेंस संबंधी पहलू के संदर्भ में कॉरपोरेट प्रशासन पर डेटा रिपोर्टिंग की आवश्यकता को लागू करता है, जैसे भ्रष्टाचार, नेतृत्व में विविधता, साइबर सुरक्षा और निजता संबंधी प्रथाएं, सटीक लेखांकन पद्धतियां और हितों में टकराव से बचाव इत्यादि इसके संदर्भ में इसके पहलू होते हैं।
अब पढ़ते हैं ईएसजी और भारत की इस रिपोर्टिंग के बारे में। क्या ईएसजी का फ्रेमवर्क कब लाया गया और कब इसकी शुरुआत हुई भारत के संदर्भ में। ईएसजी ऐसा एक ऐसा फ्रेमवर्क होता है जो हितधारकों को यह समझने में मदद करता है कि कोई संगठन पर्यावरण, सामाजिक और गवर्नेंस मानदंडों से संबंधित जोखिमों एवं अवसरों का प्रबंधन किस तरीके से कर रहा है। इसके संदर्भ में ईएसजी रिपोर्टिंग की शुरुआत को 2009 में शुरुआत की गई थी। यह कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय ने कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व पर स्वैच्छिक दिशा निर्देश जारी किए गए थे। सेबी के विनियमन के संदर्भ में सेबी ने 2012 में लिस्टिंग विनियमों के जरिए बाजार पूंजीकरण के मामले में शीर्ष 100 सूचीबद्ध संस्थाओं के लिए ईएसजी को ध्यान में रखते हुए व्यावसायिक उत्तरदायित्व रिपोर्ट की फाइलिंग को अनिवार्य कर दिया था और 2015-16 की शीर्ष 500 सूचीबद्ध संस्थाओं को और फिर 2022 से 2023 में 1000 सूचीबद्ध संस्थाओं को इसके दायरे में लाया गया। बी आर एस आर संबंधी आवश्यकताओं के संबंध में सेबी ने 2021 में business responsibility and sustainability report के जरिए नई सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग के लिए कई दिशा निर्देश जारी किए। इन दिशा निर्देशों के अंतर्गत business responsibility and sustainability report को SEBI listing obligation and disclosure requirement regulation 2015 में संशोधन करके लाया गया था। बीआरएसआर के तहत सूचीबद्ध संस्थाओं के लिए अनिवार्य किया गया था कि एनजीबीआरसी के नौ सिद्धांतों को पालन करने से लेकर डिस्क्लोजर रिपोर्ट जारी करें। गौरतलब है कि एनजी एनजीबीआरसी को 2019 में तैयार किया गया था और इसे सभी व्यवसायों के लिए डिजाइन तैयार की गई थी, चाहे वह उनका स्वामित्व हो, आकार हो या काम का क्षेत्र या संरचना या स्थान कुछ भी हो, इसके संदर्भ में। ईएसजी में भारत में रिपोर्टिंग का एक विकास क्रम रहा है जिसको 2009 में स्टार्ट किया गया था। तो 2009 से 2021 तक का क्रम को देखते हैं कि 2009 में यह राष्ट्रीय स्वैच्छिक दिशा निर्देश जारी किए गए। फिर व्यवसाय 2022 में में व्यावसायिक उत्तरदायित्व रिपोर्ट जारी की गई। 2014 में कॉरपोरेट सामाजिक दायित्व रिपोर्ट जारी, उत्तरदायित्व रिपोर्ट जारी की गई और 2019 में जिम्मेदारीपूर्ण व्यावसायिक आचरण पर राष्ट्रीय दिशा निर्देश जारी किए गए और 2021 में व्यावसायिक उत्तरदायित्व और स्थिरता रिपोर्ट जारी की गई। इसके संदर्भ में रहा है। अब पढ़ते हैं एनजीआरबीसी के तहत व्यवसाय संबंधी आचरण के लिए नौ सिद्धांत। इसके कितने सिद्धांत हैं? नौ सिद्धांत हैं। तो एक एक करके इन नौ सिद्धांतों के बारे में पढ़ते हैं। इसके अंतर्गत पहला सिद्धांत आता है कि नैतिक, पारदर्शी और जवाबदेही तरीके से पूरी सत्यनिष्ठा के साथ व्यवसाय का संचालन और उनका प्रबंधन करना। दूसरा आता है स्थायी और सुरक्षित तरीके से वस्तु सेवाएं प्रदान करना, सभी कर्मचारियों को सम्मान करना, उनके कल्याण को बढ़ावा देना, ये तीसरा है। चौथा आता है सभी हितधारकों के हितों का सम्मान करना। पांचवा आता है मानवाधिकारों का सम्मान करना और उन्हें बढ़ावा देना। छठवां आता है पर्यावरण की सुरक्षा और उनकी बहाली के लिए प्रयास करना। सातवां आता है जहां जनता और विनियामकी नीतियां प्रभावित हों वहां जिम्मेदारीपूर्ण और पारदर्शी भागीदारी सुनिश्चित करना। और आठवां आता है समावेशी और समतामूलक विकास को बढ़ावा देना है। नौवां आता है जिम्मेदार तरीके से ग्राहकों के लिए उत्पाद या सेवा के मूल्यों को उपलब्ध कराना होता है। तो इसके संबंध में नौ सिद्धांत दिए गए हैं जिसको हमने देखा हुआ है। अब पढ़ते हैं इसके तीन चरणीय प्रस्तावित ढांचा दिया गया है जिसमें ईएसजी प्रकटीकरण या डिस्क्लोजर, ईएसजी रेटिंग के बारे में बताया गया है और ईएसजी इन्वेस्टिंग के बारे में बताया गया। ईएसजी डिस्क्लोजर के संदर्भ में सेबी ने अनिवार्य किया है कि सेबी ने बाजार पूंजीकरण, पूंजीकरण के आधार पर शीर्ष सौ एक हजार सूचीबद्ध कंपनियों के लिए यह अनिवार्य कर दिया है कि बीआरएसआर के अनुसार फाइलिंग करें और इसके वित्तीय वर्ष 2023 से यह लागू होगा। बीआरएसआर के घटक के संदर्भ में विश्वसनीयता में सुधार और अनुपालन की लागत को सीमित करने के दोहरे उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए बीआरएसआर कोर विकसित किया गया है। ईएसआर, ईएसजी रेटिंग के संदर्भ में यह rating ESG parameter ESG rating के लिए 15 ईएसजी मापदंडों की पहचान की गई है और इसमें perform achieve trade zero liquid discharge extended producer responsibility MSME से सोर्सिंग आदि शामिल है। इसके संदर्भ में ईएसजी निवेश या ईएसजी इन्वेस्टिगेशन के संदर्भ में स्टीवर्ड कोड वर्तमान में सूचीबद्ध कंपनियों में निवेश करने वाले म्यूचुअल फंड के लिए अनिवार्य कर दिया है कि वे अपने निवेश के संबंध में एक स्टीवर्ड कोड का पालन करें और स्टीवर्ड कोड में निम्नलिखित शामिल है। इसके अंदर पहला आता है कि वोटिंग के मामले की एक स्पष्ट नीति होनी चाहिए। दूसरा आता है सामाजिक और कॉरपोरेट जिम्मेदारी आदि मुद्दों सहित अलग-अलग रिजोल्यूशन पर अनिवार्य मतदान होना चाहिए। मतदान प्रकटीकरण के संदर्भ में होता है कि एसेट्स मैनेजमेंट कंपनियों को यह खुलासा करना होगा कि ईएसजी को किन या किन घटकों के आधार पर रेजोल्यूशन का समर्थन किया गया है या नहीं किया गया है। इस प्रकार के प्रकटीकरण में वर्ष 2023-24 से यह अनिवार्य होगा इसके संदर्भ में। अब पढ़ते हैं वैश्विक विनिमय और सर्वोत्तम प्रथाएं प्रणाली के बारे में या यूरोपीय संघ के मानक के संदर्भ में। इसमें एशिया के कुछ उदाहरण दिए गए हैं और संयुक्त राज्य अमेरिका के नियमों के संदर्भ में। यूरोपीय संघ के मानक के संदर्भ में देखते हैं कि 2021 में यूरोपीय आयोग ने कॉर्पोरेट सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग डायरेक्टिव को अपनाया है या ईएसजी पहलुओं के लिए अनिवार्य ईयू सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग मानकों को लागू करता है। एशिया में ऐसे उदाहरण एशिया में सिंगापुर एक्सचेंज में कुछ क्षेत्रों के लिए जलवायु रिपोर्टिंग को अनिवार्य बना दिया गया है। साथ ही शेयर जारीकर्ता के लिए आवश्यक हो गया है कि अपनी सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट में अनुपालन या व्याख्या के आधार पर जलवायु रिपोर्टिंग प्रदान करें। संयुक्त राज्य अमेरिका के नियम के संदर्भ में संयुक्त राज्य अमेरिका में US security and exchange commission ने अपने नियमों में बदलाव किए हैं और इसके अनुसार पंजीकरण कर्ताओं के लिए अपने पंजीकरण विवरण, आवधिक रिपोर्ट और जलवायु से संबंधित कुछ प्रकटीकरण शामिल करना अनिवार्य कर दिया है इसके संदर्भ में। अब पढ़ते हैं इसके अंतर्गत दूसरा टॉपिक आता है म्यूनिसिपल बॉन्ड के बारे में। म्यूनिसिपल बॉन्ड सुर्खियों में क्यों रहा? Municipal bond national stock exchange की एक शाखा होती है जो एनएसई इंडेक्स लिमिटेड ने भारत के पहले म्यूनिसिपल बॉन्ड इंडेक्स की शुरुआत की। इसका नाम निफ्टी इंडिया म्यूनिसिपल बॉन्ड भी रखा गया है। तो किसके द्वारा यह है इसकी शुरुआत की गई है?
एनएसई इंडेक्स लिमिटेड ने भारत के पहले म्यूनिसिपल बॉन्ड की शुरुआत की है और इसका नाम Nifty India municipal bond index रखा गया है। तो इसके संदर्भ में निफ्टी इंडिया म्यूनिसिपल बॉन्ड के बारे में पढ़ते हैं। इसको पढ़ने के पहले हम नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के बारे में एक बार देख लेते हैं कि इसकी स्थापना कब हुई, इसका उद्देश्य क्या रहा और इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियाँ क्या हैं। एनएसई की स्थापना, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना भारत सरकार के एक उच्चाधिकार प्राप्त स्टडी ग्रुप की सिफारिश पर उन्नीस सौ बानवे में स्थापित किया गया था। शेयर बाजार में भागीदारी को आसान बनाना और इसे और अधिक सुगम लभ्य बनाने के लिए इसका उद्देश्य है तथा इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है और इसमें उन्नीस सौ चौरानवे में एनएसई ने भारतीय स्टॉक एक्सचेंज में बाजार में इलेक्ट्रिक ट्रेडिंग शुरू की थी और निफ्टी फिफ्टी इसके बेंचमार्क इंडेक्स के रूप में है। अब पढ़ते हैं Nifty India municipal bond index के बारे में। यह इंडेक्स की भूमिका निफ्टी इंडिया म्यूनिसिपल बॉन्ड की मैच्योरिटी या परिपक्वता अवधि के दौरान भारतीय नगर निगमों द्वारा जारी किए गए म्यूनिसिपल बॉन्ड के प्रदर्शन को ट्रैक करता है। साथ ही उनके निवेश निवेश ग्रेड रेटिंग को भी ट्रैक करेगा। इस इंडेक्स के तहत वर्तमान में 10 जारीकर्ताओं द्वारा जारी किए गए 28 नगरपालिका बॉन्ड शामिल हैं, जिनकी क्रेडिट रेटिंग ए ए दी गई है। इंडेक्स के घटकों के लिए उनकी बकाया राशि के आधार पर वेटेज निर्धारित किया गया है। सूचकांक के आधार पर इस इंडेक्स को 1 जनवरी 2021 और आधार मूल्य 1000 रखा गया। समीक्षा के अंदर अंतर्गत इस इंडेक्स की में तिमाही आधार पर समीक्षा की जाएगी। ये इसके इंपॉर्टेंट पहलू हैं। म्यूनिसिपल बॉन्ड के बारे में अभी हमने कौन से बॉन्ड के बारे में पढ़ा है? हमने निफ्टी इंडिया म्यूनिसिपल बॉन्ड के बारे में पढ़ा है, जिसको म्यूनिसिपल बॉन्ड के द्वारा शुरू किया जा रहा है। अब पढ़ते हैं म्यूनिसिपल बॉन्ड है क्या, इसके बारे में, और भारत में कितने प्रकार के म्यूनिसिपल बॉन्ड कार्य करते हैं। म्यूनिसिपल बॉन्ड एक स्थानीय सरकार निकायों द्वारा जारी किए जाते हैं और सरकार द्वारा इनकी गारंटी नहीं दी जाती। बॉन्ड्स के भुगतान तंत्र की स्थिति के संदर्भ में इन बॉन्ड के लिए ब्याज और मूलधन का पुनर्भुगतान एक एस्क्रो खाते के माध्यम से किया जाता है। नगर निगमों को समय समय पर अपने राजस्व से एक निश्चित राशि को एक एस्क्रो खाते में रखना पड़ता है और यह आश्वासन मिलता है कि बॉन्ड के लिए समय पर भुगतान हो रहा है। भारत में म्यूनिसिपल बॉन्ड बाजार के संदर्भ में कि भारत में म्यूनिसिपल बॉन्ड जो बाजार है वह सेबी द्वारा विनियमित किया जाता है। सेबी को सेबी को नगरपालिकाओं तथा ऋण प्रतिभूतियों का निर्गमन तथा इनकी सूचीबद्धता नियम 2015 के लागू होने के बाद से भारतीय म्यूनिसिपल बॉन्ड बाजार में फिर से तेजी आई है। वित्तीय प्रोत्साहन के संदर्भ में भारत सरकार ने म्यूनिसिपल बॉन्ड जारी करने के लिए एक मुफ्त अनुदान सहायता के लिए प्रोत्साहन राशि भी प्रदान की है। बड़े पैमाने पर निवेश ग्रेड रेटिंग के संदर्भ में इसमें 59% म्यूनिसिपल बॉन्ड को निवेश ग्रेड या उससे ऊपर की रेटिंग प्राप्त हुई है। इससे पता चलता है कि भारतीय नगरपालिकाओं ने बॉन्ड जारी कर पैसा जुटाने के एक तरीके का पूरा लाभ नहीं उठाया है। इसके संदर्भ में अब आता है म्यूनिसिपल बॉन्ड। जैसे इस कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के म्यूनिसिपल बॉन्ड होते हैं। पहला होता है सामान्य दायित्व बॉन्ड और दूसरा होता है राजस्व बॉन्ड। जो सामान्य दायित्व बॉन्ड होता है उसका उपयोग परियोजनाओं की फंडिंग के लिए किया जाता है जो आवश्यक रूप से लाभ नहीं कमाती है, और ये बॉन्ड उन समुदायों को लाभान्वित करती है जिनकी सेवा के उद्देश्य से उन्हें जारी किया जाता है, जैसे पार्क बनाना, स्कूलों में सुधार करना इत्यादि होता है। फिर आता है राजस्व बॉन्ड। राजस्व बॉन्ड वह बॉन्ड होते हैं जो राजस्व पैदा करने वाली परियोजनाओं जैसे टोल सड़कें, कॉन्सर्ट हॉल आदि के वित्त पोषण के लिए जारी किए जाते हैं इसके संदर्भ में। अब आते हैं म्यूनिसिपल बॉन्ड आखिर कार्य कैसे करता है। जैसे ये नगर पालिका है, नगर पालिका से ये नगर पालिकाएँ एस्क्रो खाता बनाती हैं और इसका एक बुनियादी ढांचा परियोजना के लिए इन्होंने नगर पालिका ने बॉन्ड से राशि प्राप्त की। ठीक है, फिर ये जो बुनियादी ढांचा परियोजना है वह परियोजनागत अंतर्गत राजस्व में एस्क्रो खाता में राशि जमा करेंगे और एस्क्रो खाता जो है वह निवेशक बॉन्ड या धारक को यह राशि प्रदान करेंगे और यही ये प्रक्रिया चलती रहेगी और पुनः यह नगर पालिका में के तहत जाएंगे और ये नगर पालिका के तहत म्यूनिसिपल बॉन्ड निवेशक के पास जाएंगे। इस तरीके से ये रिवर्सिबल प्रक्रिया चलती है। अब पढ़ते हैं म्यूनिसिपल बॉन्ड के लाभ के बारे में। वित्तीय अनुशासन। वित्तीय अनुशासन के संदर्भ में पूंजी बाजार से धन जुटाने में नगर निगमों को नई परियोजना को वित्त पोषित करने की मदद मिलती है और इसके साथ ही उन्हें वित्तीय रूप से अनुशासित बने रहने और गवर्नेंस मानकों को प्रोत्साहित करने के लिए प्रो के लिए पालन करने के लिए प्रोत्साहित करता है। शहरी वित्त की समस्या का समाधान करने के संदर्भ में नगर पालिका द्वारा दी जाने वाली सेवाओं के विस्तार के लिए और उच्च रिटर्न के लिए कि नगर निगमों द्वारा दी जाने वाली ब्याज दरें आमतौर पर समान मैच्योरिटी वाले सरकारी बॉन्ड की तुलना में अधिक होती हैं, जबकि सरकारी बॉन्ड को सुरक्षित माना जाता है, वहाँ क्रेडिट जोखिम कम होता है। खुदरा निवेशकों का भारत के म्यूनिसिपल बॉन्ड बाजार में प्रवेश के संदर्भ में चौदह फरवरी को इंदौर नगर निगम खुदरा निवेशकों से धन जुटाने वाला पहला स्थानीय निकाय बन गया है। बुनियादी ढांचे या पहला बॉन्ड जारी किया गया उन्नीस सौ संतानवे में, दूसरा बॉन्ड उन्नीस सौ अंठानवे में अहमदाबाद नगर निगम में जारी किया गया। बॉन्ड 2017 से 2000 मार्च 2022 तक बारह इशू से उन्नीस सौ चालीस करोड़ रुपए जुटाए गए और चार से दस वर्षों में परिपक्व होने पर बॉन्ड के लिए सात दशमलव पंद्रह परसेंट से दस दशमलव तेईस परसेंट के कूपन की पेशकश की गई। भारत में म्यूनिसिपल बॉन्ड की समीक्षाएं के समक्ष बाधाएं क्या क्या हैं? जैसे आरोपित प्रतिबंध होना चाहिए, द्वितीयक बाजार का अभाव होना, निवेशकों के लिए लाभ का अभाव, ऐसे बॉन्ड्स का हाई फेस वैल्यू जैसे उच्च अंकित मूल्य बहुत अधिक होता है, जोखिम ज़्यादा होता है, आमतौर पर रेटिंग के अकॉर्डिंग होता है तथा यह भारत सरकार या राज्य सरकारों द्वारा जारी बॉन्ड्स की तरह रिस्क वाला नहीं माना जाता है। इसमें आगे की राय में देखते हैं कि विदेशी निवेश के लिए पूरे नीतिगत परिवेश में सुधार होता है और यह ठोस और कुशल विनिमय अधिक पारदर्शिता और बेहतर गवर्नेंस के माध्यम से किया जा सकता है। जैसे उदाहरण के लिए म्यूनिसिपल बॉन्ड रेटिंग के प्रमुख क्रेडिट रेटिंग की एजेंसियों की भागीदारी को बढ़ावा दिया जाना चाहिए और इसके अलावा इन्हें रिफॉर्म लिक्विड वित्तीय प्रोत्साहन के लिए केंद्र सरकार की ओर से प्रोत्साहन किया जा सकता है। शुरुआती सफलताओं को लोकप्रिय बनाने के संदर्भ में बॉन्ड जारी करने के लिए हालिया उदाहरणों से पता चलता है कि बॉन्ड से जुटाई गई राशि नगर निगमों हेतु संसाधनों को जुटाने के लिए व्यवहार विकल्प हो सकती है और इसे निवेशकों और राज्य सरकारों के सामने एक उदाहरण के रूप में पेश किया जाता है। द्वितीयक बाजार के संदर्भ में खुदरा निवेशकों को आकर्षित करने के संदर्भ में और पूल्ड फाइनेंस जैसे वित्त पोषण तंत्र को अपनाने के संदर्भ में होता है। पूल्ड फाइनेंसिंग क्या होता है? पूल्ड फाइनेंसिंग एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें सबसे पहले एक स्टेट पूल्ड फाइनेंस एंटिटी का गठन किया जाता है। इसे एक ट्रस्ट या स्पेशल पर्पस व्हीकल के रूप में पंजीकृत किया जाता है। या भारत में अंतर आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु द्वारा इस प्रकार के बॉन्ड जारी किए गए हैं जो पूल्ड फाइनेंसिंग की वरीयता देते हैं। केंद्र सरकार ने 2006 में जमा विकास निधि योजना शुरू की थी, जिसका मुख्य उद्देश्य राज्य स्तरीय पूल्ड वित्त तंत्र के जरिए शहरी स्थानीय निकायों को उनकी ऋण योग्यता के आधार पर ऋण सुविधाएं प्रदान करना होता है। अब पढ़ते हैं social exchange, social stock exchange के बारे में। इसका उद्देश्य क्या है, यह सुर्खियों में क्यों रहा है, इसके बारे में जानते हैं। इस यह सुर्खियों में क्यों रहा है? सो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को सोशल स्टॉक एक्सचेंज शुरू करने के लिए सेबी को अंतिम मंजूरी प्रदान हुई है। सोशल स्टॉक एक्सचेंज के बारे में, सोशल स्टॉक एक्सचेंज मौजूदा स्टॉक एक्सचेंज का ही एक अलग खंड है। यह स्टॉक एक्सचेंज सहायता से जनता से धन जुटाने के लिए सामाजिक उद्यम या उद्यमों की मदद करता है। एसएससी सामाजिक उद्यमों को समाज में सकारात्मक प्रभाव उत्पन्न करने वाले उद्यमों के रूप में मान्यता देता है और इन सामाजिक उद्यमों को निम्नलिखित दो प्रकार होते हैं। एक होता है गैर लाभकारी संगठन के रूप में, एक लाभकारी सामाजिक उद्यम के संदर्भ में होता है। सामाजिक उद्यमों के रूप में मान्यता प्रदान करने हेतु पात्रता शर्तें दी गई हैं, जैसे किसी उद्यम या उद्यम उद्यम या संगठन को सामाजिक उद्यम का दर्जा तब मिलता है जब वह निम्नलिखित मानदंडों को पूरा करता है। तो इसके अंतर्गत कौन-कौन से मानदंड आते हैं? जैसे सामाजिक उद्यम में एक राजस्व आता है, व्यय आता है, ग्राहक या लाभार्थी के अंतर्गत आते हैं। राजस्व के अंतर्गत पिछले तीन वर्षों में औसत राजस्व का कम से कम 67% हिस्सा लक्षित आबादी के सदस्यों का पात्र गतिविधियों प्रदान करने से आया है। व्यय के संदर्भ में पिछले तीन वर्षों में औसत व्यय में कम से कम 67% हिस्सा आया जो सदस्यों को पात्र गतिविधियों के लिए प्रदान करने के लिए खर्च किया जाता है। ग्राहक या लाभार्थी के रूप में पिछले तीन वर्षों में जितने ग्राहकों या लाभार्थियों की पात्र गतिविधियां प्रदान की गई उनमें लक्षित आबादी में कम सदस्य कम से कम 67% है। इसके संदर्भ में इनके उद्देश्यों को देखते हैं कि stock exchange, social stock exchange के क्या उद्देश्य हैं। सार्वजनिक उद्यमों और दान देने वाले लोगों को एक साथ लाने के लिए विनियामकीय मंच के रूप में कार्य करना, सामाजिक उद्यमों को वित्त पोषण और विकास को सुगम बनाना, सामाजिक प्रभाव और वित्तीय रिपोर्टिंग के मजबूत मानकों को सुनिश्चित करने के लिए तंत्र को सक्षम करना है, इसके उद्देश्य हैं।
तथा यहाँ इसके जो उद्यम या सामाजिक तौर पर उद्यम के तौर पर पात्र नहीं है, यह कौन कौन से क्षेत्र पात्र नहीं है? पहला आता है कॉरपोरेट फाउंडेशन, दूसरा राजनीतिक एवं धार्मिक संगठन या गतिविधियाँ, तीसरा पेशेवर या व्यापार संघ, चौथा आता है बुनियादी ढांचा और पांचवा आता है हाउसिंग कंपनियाँ। हाउसिंग कंपनियाँ इसके अंतर्गत आती हैं। इसके मानदंड क्या है? मानदंड जैसे एसएससी में पंजीकरण होना चाहिए, एनपीओ के तहत इसमें आवश्यक रिपोर्टिंग होनी चाहिए और एफपीई की कोई आवश्यकता नहीं है। धन जुटाने के तंत्र के रूप में इसमें जीरो कूपन जीरो पे जीरो इंस्ट्रूमेंट जारी करना चाहिए तथा म्यूचुअल फंड योजनाओं को जरिए दान दिया जाता है तथा कोई अन्य साधन जो सेबी भविष्य में तय करता है। और इसके संदर्भ में कि इक्विटी शेयर जारी करना, डेट इंस्ट्रूमेंट जारी करना और कई अन्य संसाधन जिसे सेबी भविष्य में तय कर सकता है। एसएससी के इम्पोर्टेंस के बारे में देखते हैं कि बेहतर जैसे इम्पोर्टेंस के अंतर्गत आता है कि बेहतर बाजार पहुंच होनी चाहिए जो सामाजिक उद्यमों और दानदाताओं के बीच एक साझा और सुव्यवस्थित मीटिंग ग्राउंड की सुविधा प्रदान करेगा। फिर आता है लिस्टिंग और प्रवेश की शून्य लागत होनी चाहिए, सामाजिक उद्देश्यों के निवेशकों और उद्यमों के बीच तालमेल होना चाहिए, प्रदर्शन के आधार पर परोपकारी दान होना चाहिए, बाजार अनुशासन को बढ़ावा देना चाहिए, सरकार पर कम बोझ होना चाहिए तथा नवाचार को प्रोत्साहन देना इससे जुड़े हुए इसके प्रमुख इम्पोर्टेंस हैं। अब आता है एसएससी से जुड़ी चिंताओं के संदर्भ में, जैसे जागरूकता की कमी, जटिलता का होना, एसएससी के पर अपर्याप्त शोध का होना, सीमित तरलता होना, स्थिरता और दायरे के बारे में चिंता होना इसके संदर्भ में। आगे की राय में देखते हैं कि निवेशक शिक्षा में वृद्धि करते हैं, नवीन वित्तीय साधन को विकसित करना, शिक्षा में वृद्धि करना, नवीन विकसित साधन करना तथा नीति और विनिमय का लागू करना जिससे कि सामाजिक वित्त बाजार बनाने में सहायता प्रदान हो और अन्य देशों से सीखना कि दुनिया भर में एसएससी के अनुभवों, संरचनाओं तथा सफलताओं के व्यापक विश्लेषण उद्यमों के लिए अधिक सक्षम वातावरण बनाने में सहायता कर सकता है। अब आता है स्वयं सहायता समूह या सेल्फ हेल्प ग्रुप के बारे में। सेल्फ हेल्प ग्रुप के बारे में पढ़ते हैं कि हाल ही में केंद्रीय ग्राम केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री ने कहा है कि केंद्र सरकार 2024 तक 10 करोड़ रुपए स्वयं सहायता समूह सदस्य बनाने का लक्ष्य कर लेती है, लक्ष्य हासिल कर लेगी। तो यह कब तक हासिल कर लेगी? जो 2024 तक 10 करोड़ स्वयं सहायता समूह सदस्य बनाने का लक्ष्य हासिल कर लेगी, यह इन्होंने केंद्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री ने कहा है। इसके संदर्भ में कुछ तथ्य देखते हैं कि ग्रामीण विकास मंत्रालय ने डे एनआरएलएम के तहत सेल्फ हेल्प ग्रुप द्वारा बनाए गए उत्पादों की मार्केटिंग के लिए ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म मीशो के साथ एक समझौता पर हस्ताक्षर की है। एनआरएलएम और राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत सेल्फ हेल्प ग्रुप द्वारा बनाए गए क्यूरेटेड उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए अनेक कदम उठाए गए हैं। यह कार्य कई चैनलों के माध्यम से किया जाता है, जैसे सरल गैलरी, राज्य विशिष्ट खुदरा दुकानों, जीएम, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजन आदि हैं आदि हैं।
अब पढ़ते हैं डी एन आर एल एम या दीनदयाल अंत्योदय योजना या राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के बारे में। इसकी उत्पत्ति 2011 में हुई, 11 में स्वर्ण जयंती ग्रामीण स्वरोजगार योजना को पुनर्गठित करके शुरू किया गया था और 2015 में इसका नाम बदलकर D A Y N R L M कर दिया गया। दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन इसका नाम परिवर्तित कर दिया गया। इसकी नोडल मंत्रालय है ग्रामीण विकास मंत्रालय, इसका क्रियान्वित करता है तथा इसका उद्देश्य गरीबी को कम करना है तथा सेल्फ हेल्प ग्रुप जैसे सामुदायिक संस्थानों में ग्रामीण महिलाओं को संगठित कर 10 करोड़ रुपए गरीब परिवारों को आजीविका को लाभ प्रदान करना है। इस कार्यक्रम के आधार के रूप में देखते हैं कि आजीविका को बढ़ावा देते हैं। यह एक आजीविका को बढ़ा देने की एक मूल इकाई है तथा इसके लिए एस एच जी फेडरेशन और एफ पी की सहायता ली जा रही है और इनकी सहायता से लास्ट माइल सर्विस डिलीवरी और बाजार पहुंच की सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। इनके कार्यान्वयन की स्थिति जनवरी 2023 तक है और मंत्रालय ने देश भर में इक्यासी दशमलव इकसठ लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप में कुल आठ दशमलव उन्यासी करोड़ महिलाओं को संगठित किया है। अब इसके अंतर्गत हमने पढ़ा है सेल्फ हेल्प ग्रुप। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप के बारे में पढ़ते हैं कि यह होता क्या है। यह लघु समूह होता है, लघु समूह के रूप में कार्य करता है जो 10 या 20 लोगों या एक छोटा 10 या 20 लोगों का एक छोटा अनौपचारिक समूह होता है। इसके सदस्य अपनी सामान्य समस्याओं को हल करने के लिए एक साथ आते हैं। इसमें आ, कानूनी स्थिति के अंतर्गत यह सोसाइटी अधिनियम, राज्य सहकारी अधिनियम या पार्टनरशिप फर्म के तहत सेल्फ हेल्प ग्रुप का पंजीकरण अनिवार्य नहीं होता है। समूह संरचना में इसमें एक सेल्फ हेल्प ग्रुप आमतौर पर केवल पुरुष या केवल महिलाएं होती हैं और इसके सदस्य आमतौर पर सामाजिक, सामान्य सामाजिक और वित्तीय पृष्ठभूमि से संबंधित होते हैं। सेल्फ हेल्प ग्रुप की भूमिका के संदर्भ में देखते हैं कि सेल्फ हेल्प ग्रुप गरीबों और सामाजिक आर्थिक रूप से हाशिए पर स्थित लोगों को एक सामुदायिक संगठन के माध्यम से संगठित करने का एक साधन होता है जिसका उद्देश्य आम समस्याओं को दूर करना होता है। देश के विकास में सेल्फ हेल्प ग्रुप की भूमिका के संदर्भ में देखते हैं कि वित्तीय समावेशन, सेल्फ हेल्प ग्रुप छोटी छोटी बचत को बढ़ावा देते हैं और अपनी सदस्यों को अपने सामान्य कोष से लघु ऋण प्रदान करते हैं तथा सेल्फ हेल्प ग्रुप अपने सदस्यों के बीच वित्तीय अनुशासन को बढ़ावा देते हैं। और यह तथ्य स्पष्ट होता है कि एनआरएलएम बैंक लिंकेज कार्यक्रम के तहत गैर निष्पादित संपत्तियों के लिए 2.5% के आसपास होते हैं। गरीबी उन्मूलन के अंतर्गत सेल्फ हेल्प ग्रुप गरीबी कम करने और सामाजिक आर्थिक विकास के लिए एक प्रभावशाली साधन के रूप में कार्य करते हैं। सामाजिक विकास के संदर्भ में सेल्फ हेल्प ग्रुप पोषण, स्वास्थ्य, सैनिटेशन, जेंडर जैसे मुद्दों पर अधिक जागरूकता प्रदान करते हैं। ग्रामीण आय के स्रोत के विविधीकरण के संदर्भ में वर्तमान में समय में महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप कई क्षेत्रों में कार्यरत है, जैसे बिजनेस करस्पॉन्डिंग, बैंक सखी, किसान सखी, पशु सखी इत्यादि होता है। महिला सशक्तिकरण के संदर्भ में सेल्फ हेल्प ग्रुप की संरचना ऐसी होती है कि जो अपने सदस्यों को सरल तरीके से ऋण देकर उनके लिए बाजार तक पहुंच को आसान बनाकर महिलाओं के लिए उद्यमशीलता को बढ़ावा देती है। तथा सेल्फ हेल्प ग्रुप और कोविड नाइन्टीन के संदर्भ में उस टाइम पे विश्व बैंक में मास्क बनाने, सामुदायिक रसोई चलाने और अन्य आवश्यक वस्तुओं की सप्लाई कर कोविड नाइन्टीन महामारी का मुकाबला करने में महिलाओं की सेल्फ हेल्प ग्रुप की महिलाओं की भूमिका को सराहा गया है। किसके द्वारा? विश्व बैंक ने मास्क बनाने में, सामुदायिक रसोई चलाने में और अन्य आवश्यक वस्तुओं की सप्लाई करने के संदर्भ में। अब देखते हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप से कुछ मुद्दे, जैसे ऋण का सही जगह पर इस्तेमाल नहीं होना, कम उत्पादकता वाले क्षेत्रों का सीमित होना, कामकाज में बेहतर विस्तार का अभाव होना, आर्थिक सशक्तिकरण पर अधिक बल देना, डिजिटल और वित्तीय साक्षरता का अभाव होना, सरकारी कार्यक्रमों की सीमित भागीदारी होना इसके संदर्भ में है। अब पढ़ते हैं इसमें आ, इसमें पढ़ते हैं सबसे पहले इसके जो दीनदयाल अंत्योदय योजना एनआरएलएम जो है, इसके अंतर्गत चार प्रमुख घटक हैं। यह घटक किस किस क्षेत्र में? पहला आता है ग्रामीण गरीब महिलाओं को स्व प्रतिबंधित स्व प्रबंधित और आर्थिक रूप से स्थायी सामुदायिक संस्थाओं की सामाजिक लामबंदी और उन्हें बढ़ावा देना और उन्हें मजबूत बनाना है। दूसरा आता है वित्तीय समावेशन और ऋण और अन्य वित्तीय तकनीकी और मार्केटिंग सेवाओं का बेहतर पहुंच होना। फिर तीसरा आता है क्षमता निर्माण और कौशल विकास के जरिए स्थायी आजीविका का होना और अलग अलग युवा योजनाओं के अभिसरण समन्वय के लिए सामाजिक सामाजिक समावेशन और सामाजिक विकास और अन्य लाभ तक पहुंच होना है। अब आता है एनआरएलएम की कार्यप्रणाली के बारे में। एनआरएलएम की जो कार्यप्रणाली है वह गरीबी संस्थागत मंच और उनके परिसंघों उनसे आजीविका के लिए जुड़े समूहों, गरीबों, महिलाओं, लाभ, लघु और सीमांत किसानों, एससी, एसटीज और अन्य अपेक्षित और कमजोर वर्गों के लिए होता है। इसमें इसको दिखाया गया है कि प्रत्येक क्षेत्र में एक सकारात्मक माहौल का निर्माण करता है और भागीदारी और समन्वय स्थापित करता है। सेल्फ हेल्प ग्रुप को बढ़ावा देने, उनको सशक्त बनाए जाने के लिए कुछ उपाय किए गए हैं या कुछ पहले स्टार्ट हैं, जैसे कि स्टार्टअप ग्राम उद्यमिता कार्यक्रम। स्टार्टअप ग्राम उद्यमिता कार्यक्रम यह D A Y N R L M के तहत एक उपयोजना है और इसमें सेल्फ हेल्प ग्रुप सदस्यों को ग्रामीण स्तर पर गैर कृषि क्षेत्रों में उद्यम स्थापित करने में मदद करता है। फिर आता है महिला सशक्तिकरण परियोजना। यह परियोजना D A Y N R L M के तहत एक उपयोजना है, यह भी एक उपयोजना है और स्टार्टअप ग्राम उद्यमिता कार्यक्रम भी इसके तहत एक उपयोजना है। इसका उद्देश्य व्यवस्थित निवेश की सहायता से कृषि में महिलाओं को सशक्त बनाना है और इसमें क्या है, गैर कृषि क्षेत्रों में उद्यम स्थापित करने के लिए, और दूसरी क्या है, कृषि में महिलाओं को सशक्त बनाने के संदर्भ में। फिर आती है तीसरी योजना ग्रामीण गरीबी समाप्ति योजना। यह योजना का उद्देश्य ग्रामीण गरीबी समाप्ति योजना को विकसित करने में सभी सेल्फ हेल्प ग्रुप की भागीदारी सुनिश्चित करना ताकि वीपीआरपी को ग्राम पंचायत विकास योजना में एकीकृत किया जा सके। फिर आता है self help group bank linkage programme. यह प्रोग्राम सेल्फ हेल्प ग्रुप को बैंकों से जोड़ने और ऋण सहित बैंकों की सभी वित्तीय सेवाओं तक पहुंच प्रदान करने में सक्षम बनाता है और महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप को ऋण प्रदान ऋण मिल सके इसके लिए ब्याज सहायता योजना का भी क्रियान्वयन किया जा रहा है। फिर आता है राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका ग्रामीण आर्थिक परिवर्तन परियोजना के बारे में। इसे तेरह राज्यों में विश्व बैंक की मदद से क्रियान्वित किया जा रहा है। फिर आता है सेल्फ हेल्प ग्रुप सदस्यों को वित्तीय साक्षरता प्रदान करने के संदर्भ में या वित्तीय रूप से साक्षर समाज के अन्य व्यक्तियों की सहायता से सहायता से तैयार करना है। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण आर्थिक पैकेज जैसे 2021 में सरकार ने सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए जमानत मुक्त ऋण की सीमा को 10 लाख रुपए से बढ़ाकर 20 लाख रुपए कर दिया गया है, तो इसमें ये बदलाव किया गया। अब इसके आगे की राय देखते हैं और पढ़ते हैं कि इसमें भविष्य में क्या चीज़ें हो सकती हैं, इसमें किस किस चीज़ में सुधार करने की आवश्यकता है और किस क्षेत्र की भागीदारी की आवश्यकता है, इनके संदर्भ में पढ़ते हैं। जैसे आजीविका का विविधीकरण। आजीविका का विविधीकरण सेल्फ हेल्प ग्रुप की सफलता और अन्य उच्च उत्पादक गतिविधियों की विविधता लाने के लिए सदस्यों की क्षमता को बढ़ाने पर निर्भर करता है। फिर आता है डिजिटल सेवाओं के डिजिटलीकरण डिजिटलीकरण के संदर्भ में इसको डिजिटली वित्तीय के सेवाओं को एकीकृत करने की आवश्यकता है तथा क्षमता निर्माण में इसमें डिजिटल और वित्तीय साक्षरता में प्रशिक्षण देकर उनकी क्षमता का निर्माण करना महत्वपूर्ण है। कन्वर्जेंस के बारे में या पंचायतों के साथ सेल्फ हेल्प ग्रुप का जुड़ाव सुनिश्चित किया जा सकता है ताकि निर्णय लेने की प्रक्रिया में उनकी भागीदारी बढ़ाई जा सके और निजी क्षेत्र को की भागीदारी के संदर्भ में एनआरएलएम के ऐसे समूह को बढ़ावा देने के लिए स्टार्टअप और निजी क्षेत्रों को अधिक लाभ उठा सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए 2019 में केरल के कुटुंब कुटुम्ब श्री ने अपने कार्यक्रम अमेजन सहेली के लिए अमेजन के साथ करा, करार किया था और इसके चलते कुटुम्ब श्री अमेजन प्लेटफॉर्म पर अपने अपने उत्पाद बेचकर महिला उद्यमियों को बढ़ावा देती है, तो इससे इसकी निजी क्षेत्रों में भागीदारी को बढ़ावा मिलेगा, जिसकी एक सामुदायिक पहुंच के साथ साथ ये नेशनल इंटरनेशनल भी इसकी पहुंच होगी। अब आता है सहकारी समितियों के बारे में। अब पढ़ते हैं कृषि मशीनरी के बारे में। कृषि मशीनरी क्या होता है? हाल ही में के नेशनल काउंसिल की ऑफ एम्प्लाइड इकोनॉमी रिसर्च ने मेक इन इंडिया एक global power house on from machinery industry की एक नवीनतम रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट से संबंधित तथ्य में आता है कि भारत में कृषि मशीनीकरण का आशय कमोबेश ट्रैक्टराइजेशन से है। दूसरी ओर भारत में कृषि उपकरण बाजार वैश्विक बाजार का केवल सात परसेंट और भारत में कृषि उपकरण की बिक्री से आए पैसे अस्सी परसेंट से अधिक ट्रैक्टर का योगदान देते हैं। इस रिपोर्ट के मुख्य बिंदुओं पर ध्यान देने की आवश्यकता है, जैसे गैर ट्रैक्टर मशीनरी, कृषि मशीनरी के विकास और उनकी मौजूदा चुनौतियों को दूर करने तथा भारत में गैर ट्रैक्टर कृषि मशीनरी के उपयोग के सुधार में तरीके करना तथा तरीकों पर सुधार करना। गैर ट्रैक्टर कृषि मशीनरी के निर्यात पर भारत का व्यापार अधिशेष कम होता है और भारत निम्न श्रेणी के उपकरणों के निर्यात या अन्य उपकरणों के आयात पर निर्भर करता है। फिर आता है गैर ट्रैक्टर कृषि मशीनीकरण के व्यापार के सेगमेंट को कुछ वस्तु व्यापार को एक परसेंट से कम करना है। अब इसमें गैर मशीनीकरण के कृषि मशीनीकरण के बारे में कहा गया है, तो इसके बारे में पढ़ते हैं कि आखिर होता क्या।
कृषि मशीनीकरण का आशय उन मशीनों के उत्पादन और उपयोग से होता है जिन्हें कृषि कार्यों में मानव और पशु की जगह इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका क्या आशय है? इसका आशय है कि मशीनों के उत्पादन और उपयोग से होता है जो कृषि कार्यों में मानव और पशु की जगह इस्तेमाल किया जाता है। कृषि मशीनीकरण की निम्नलिखित समस्याओं के समाधान को प्रस्तुत करता है। क्या कृषि श्रम के कठोर परिश्रम की समस्या हल करता है? यह समय पर कृषि कार्यों को पूरा करने में श्रमिकों की मदद की समस्या को दूर करता है। यह कृषि के पर्यावरणीय फुटप्रिंट को कम करने में मदद करता है, जिससे स्थायी आउटकम प्राप्त होते हैं। और नाबार्ड की एक रिपोर्ट में 2018 में संयुक्त राज्य अमेरिका में 95 परसेंट, ब्राजील में 75 परसेंट और चीन में 57 परसेंट की तुलना में भारत में कृषि मशीनीकरण का स्तर 40 से 45 परसेंट रहा है। अब आता है गैर ट्रैक्टर कृषि मशीनीकरण की आवश्यकता क्यों? उत्पादकता में उत्पादकता में वृद्धि और इनपुट की लागत में कमी, काम के बोझ में कमी और दक्षता में वृद्धि होगी। शिक्षित युवा में बाहरी प्रवास में सहायता मिलेगी। श्रम की बढ़ती लागत से निवेश निपटने के लिए विकल्प होगा। फसलों की गुणवत्ता में सुधार होगा। संधारणीयता को विकास दिया जाए, संधारणीयता होगी कि कृषि मशीनीकरण खेती के लिए आवश्यक भूमि, जल, ऊर्जा की मात्रा को कम करने के लिए टिकाऊ कृषि को बढ़ावा दिया जाएगा। फिर आता है कृषि मशीनीकरण को समक्ष आने वाली चुनौतियों के संदर्भ में। कृषि मशीनीकरण के लिए उद्योग विशिष्ट एनआईसी संहिता का अभाव होगा और यह संहिता कृषि मशीनीकरण उद्योग के लिए कोई विशिष्ट एनआईसी संहिता नहीं है तथा यह इसका नहीं है तो उसके लिए एक संहिता विकसित होनी चाहिए। कृषि मशीनीकरण से संबंधित उत्पादों को अलग अलग एनआईसी संहिता का पालन करना चाहिए जो दर्शा होता हो कि एक अलग उद्योग के रूप में मान्यता प्राप्त नहीं किया गया है इसके संदर्भ में। अब आते हैं एनआईसी क्या होता है। एनआईसी संहिता के बारे में पढ़ा तो, तो उसके अंतर्गत एनआईसी क्या होता है। राष्ट्रीय औद्योगिक वर्गीकरण है और यह एनआईसी संहिता यह एक विशेष उद्योग के तहत अलग अलग आर्थिक गतिविधियों के लिए डेटाबेस विकसित करने और उन्हें बनाए रखने के लिए एक सांख्यिकी मानक होता है। कृषि मशीनीकरण के लिए मौजूदा सरकारी योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिसके अंतर्गत कृषि मशीनीकरण को निम्नलिखित योजनाओं के लिए एक प्रमुख उद्देश्य के रूप में एकीकृत है, जैसे राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन, एकीकृत बागवानी विकास योजना और राष्ट्रीय खाद्य तेल मिशन आयाम पॉम इसके संदर्भ में। अब आता है कृषि मशीनीकरण के उप मिशन के संदर्भ में 2014-15 में यह कृषि मशीनीकरण की खरीद के लिए सब्सिडी प्रदान करता है और वर्तमान में आर के बी वी वाई के तहत मतलब राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के तहत इसका विलय किया गया है। केरल, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु जैसे राज्य सरकारें कृषि विभागों के माध्यम से किसानों की रियायती दर पर कृषि मशीनरी को उपलब्ध करा रही हैं। S M S M A M सब मिशन और एग्रीकल्चरल मैकेनाइजेशन योजनाओं के माध्यम से कस्टम हायरिंग सेक्टर स्थापित किए गए हैं और इसके तहत सरकारी समितियों और किसान उत्पादक संगठनों द्वारा कृषि उपकरण खरीदने के लिए सब्सिडी प्रदान की जाती है। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने फसल अवशेष प्रबंधन योजना आरंभ की और इसका उद्देश्य देश के उत्तरी क्षेत्र में पराली जलाने और किसानों को रोकना है ताकि इससे होने वाले प्रदूषण को रोका जा सके।
इसमें आगे की राय में देखते हैं कि एक फ्रेमवर्क और कार्य योजना बनाना, कस्टम हायरिंग सेंटर के लिए एक संस्थागत फ्रेमवर्क तैयार करना, सीएसआर फंडिंग का इस्तेमाल करना, स्थानीय नवाचारों को प्रोत्साहित करना और वित्त पोषण प्राप्त करने में आसान करना है। अब आता है इसका नेक्स्ट टॉपिक महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट के बारे में। महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट, यह certificate one time small saving scheme होती है जो अप्रैल 2023 से मार्च 2025 तक के दो वर्षों की अवधि के लिए संचालित की जाएगी, जिसका उद्देश्य वित्तीय स्वतंत्रता उपलब्ध कराकर महिलाओं को सशक्त महिलाओं का सशक्तिकरण करना है। इसमें कि पात्र में महिलाएं और बालिकाएं आती हैं, जिसमें जमा राशि दो अधिकतम दो लाख रुपए और केवल दो साल के लिए होगी और समय से पहले निकासी या ब्याज दरें होंगी, जिसमें किस आंशिक निकासी के लिए सात दशमलव पाँच परसेंट ब्याज मिलता रहेगा। अब आता है यह सुर्खियों में क्यों रहा। हालिया बजट में सरकार ने महिलाओं के लिए महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट नामक एक नई लघु बचत योजना शुरू की है और यह बचत योजना के इम्पोर्टेंस के बारे में पढ़ते हैं कि इसका भारतीय अर्थव्यवस्था में के संदर्भ में इसके क्या महत्व है। इसके बारे में तो पढ़ ही लिया है कि इसकी स्थापना किस उद्देश्य से की गई है, इसमें पात्र कौन-कौन रहेंगे, इसमें कितनी राशि जमा कर सकते हैं और कितना ब्याज इसके अंतर्गत मिलेगा, इस सबको पढ़ लिया है। अब पढ़ते हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में लघु बचत योजनाओं का महत्व क्या है। इसके संदर्भ में सामाजिक सुरक्षा उद्देश्य के संदर्भ में सामाजिक सुरक्षा उद्देश्य में लघु बचत योजनाएं वस्तुतः समाज के कमजोर वर्गों जैसे वरिष्ठ नागरिकों, विधवा महिलाओं, दिव्यांगजनों की व्यापक सुरक्षा प्रदान करती हैं और इस प्रकार ये योजनाएं सरकार के सामाजिक सुरक्षा उद्देश्यों की पूर्ति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। फिर आता है सरकार के लिए संसाधन जुटाने के संदर्भ में राज्यों को इसका पैसा देना, इसके संदर्भ में बाजार पर प्रभाव के संदर्भ में कि लघु बचत योजनाएं बाजार को भी प्रभावित करती हैं और इन योजनाओं पर मिलने वाले इफेक्टिव रिटर्न पूंजी बाजार और द्वितीयक बाजार में फंड्स के प्रवाह को प्रभावित करती हैं और इन विशेषताओं के चलते इन्हें बाजार को एक महत्वपूर्ण घटक माना जाता है। अब पढ़ते हैं भारत में लघु बचत योजनाओं के बारे में। इसमें सबसे पहले तो राष्ट्रीय लघु बचत कोष के बारे में पढ़ लेते हैं। यह इस कोष का जो स्थापना की गई थी यह भारत के लोक लेखा के अधीन की गई थी उन्नीस सौ निन्यानवे में और वर्तमान में इसे राष्ट्रीय लघु बचत कोष नियम 2001 के तहत वित्त मंत्रालय द्वारा प्रशासित किया जाता है और ये नियम संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरासी एक में दिए गए उपबंधों के आधार पर तैयार किया जाता है। लघु बचतों के लिए एक समर्पित कोष के गठन के उद्देश्य लघु बचत लेन देन भारत की संचित निधि से अलग रखना होता है तथा यह एनएसएसएफ को लोक लेखा के अधीन संचालित किया जाता है और इसके लिए इसके सीधे लेन देन केंद्र के राजकोषीय घाटे को प्रभावित नहीं करते हैं इसके संदर्भ में।
अब आता है कि भारत में मौजूदा लघु बचत योजनाएं हैं जी, जिसमें से कौन-कौन सी लघु बचत योजनाएं, जैसे डाकघर जमा, जैसे डाकघर बचत खाता, डाकघर आवर्ती जमा, post office time deposit, post office monthly account इत्यादि। बचत प्रमाण पत्र के अंतर्गत राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र, किसान विकास पत्र। सामाजिक सुरक्षा योजनाओं के अंतर्गत आता है लोक भविष्य निधि, वरिष्ठ नागरिक बचत योजना और सुकन्या समृद्धि खाता इत्यादि इसके अंतर्गत आता है। अब पढ़ते हैं भारत में फार्मास्यूटिकल उद्योग के संदर्भ में सुर्खियों में क्यों। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 में यह संभावना व्यक्त की गई है कि भारत का घरेलू फार्मास्यूटिकल बाजार 2030 तक 130 बिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगा। भारत में फार्मास्यूटिकल क्षेत्र के बारे में देखते हैं कि फार्मास्यूटिकल उद्योग के प्रमुख घटक कौन-कौन से हैं। इसके अंतर्गत आते हैं जिस जो जिसको बात की गई है कि इसको 130 बिलियन डॉलर तक पहुंचाएगा, जो आर्थिक सर्वेक्षण के तहत 2030 तक इसमें कहा गया है। तो इसमें इसके घटक कौन-कौन से होते हैं, इसमें जैसे जेनरिक दवाएं, ओवर द काउंटर दवाएं, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंटीग्रेटेड या बल्क ड्रग होते हैं। फिर आता है टीके, contract research and manufacturing, biosimilar, biologics होते हैं। 2021 में भारत का घरेलू फार्मास्यूटिकल बाजार बढ़कर 41 बिलियन डॉलर हो गया है, जिसे 2024 में पैंसठ बिलियन डॉलर करने पहुंचने की संभावना है और इसी बेसिस के आधार पर 2030 के अंतर्गत इसे 130 बिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगा, इसकी एक संभावना व्यक्त की गई है। भारत में फार्मास्यूटिकल बाजार के उद्योग के आगे क्यों बढ़ रहा है, इसका क्या रीजन है? जैसे सरकार की अनुकूल नीतियाँ, कि भारत सरकार ने फार्मास्यूटिकल उद्योग के विकास को बढ़ावा देने के लिए कई नीतियाँ लागू की हैं, जिसमें कर प्रोत्साहन, अनुसंधान विकास के लिए अनुदान तथा प्रौद्योगिकी हस्तांतरण के समर्थन आदि शामिल है। दूसरा आता है जैसे विनिर्माण की कम लागत की सस्ते श्रम, किफ़ायती उपकरण, प्रतिस्पर्धी प्रॉपर्टी रेटिंग और कम लागत वाली सुविधाओं जैसे कारकों में भारत की दवाओं लागत में पश्चिमी बाजारों की तुलना में 33% कम है। फिर एडवांस विनिर्माण तंत्र का होना कि फार्मास्यूटिकल कंपनियों वैश्विक मानकों के अनुरूप अपनी सुविधाएं और यंत्रों को अपडेट अपग्रेड करने के पर्याप्त निवेश किया है। कुशल कार्यबल का होना कि भारत में कुशल वैज्ञानिकों, शोधकर्ताओं, तकनीशियनों के एक नेटवर्क मौजूद है जो अनुसंधान एवं विकास और गुणवत्ता नियंत्रण विनिर्माण कार्यों में संलग्न होता है। फिर आता है मजबूत घरेलू मांग होना कि देश में बढ़ती मध्यम और वर्ग और बढ़ती वृद्धि के आधार पर फार्मास्यूटिकल उत्पादों की मांग में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। फिर आता है निर्यात का विस्तार, इसमें भारत मुख्यतः अफ्रीका की जेनेरिक आवश्यकताओं को 50% से अधिक हिस्से की आपूर्ति करता है। इसी तरह यह अमेरिका की 40% और ब्रिटेन में सभी दवाओं के लिए 25% हिस्से की पूर्ति करता है। फिर इसके अन्य कारक के संदर्भ में आता है कि कोविड नाइन्टीन के चलते महत्वपूर्ण दवाओं की मांग में बढ़ोतरी हुई है और चिकित्सा पर्यटन मांग को बढ़ावा दिया जा रहा है इसके संदर्भ में है।
अब फार्मास्यूटिकल कंपनी के संदर्भ में क्या क्या चुनौतियाँ आ सकती हैं, जैसे पहले तो इसके हमने आवश्यकता क्यों रही और इसके मतलब बढ़ने के पीछे क्या उद्देश्य रहा, तो इसको पढ़ा। अब देखते हैं कि भारत में जो फार्मास्यूटिकल उद्योग हैं वह कहाँ पर विकसित हैं, इसका किसका विश्व में क्या स्थान है, इनके संदर्भ में देखते हैं। इसमें देखते हैं कि वॉल्यूम या मात्रा के आधार पर फार्मा प्रोडक्शन के तीसरे स्थान पर है। वित्त वर्ष 2021 में दवाओं के निर्यात में 24% की वृद्धि हुई थी। वैल्यू के आधार पर फार्मा प्रोडक्शन में चौदहवें स्थान पर है। पाँच वर्षों में एफडीआई अंतर्वर्ग इसका चार गुना बढ़ गया है। भारत वैश्विक स्तर पर जेनरिक दवाओं का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता है। फार्मास्यूटिकल उद्योग देश के सकल घरेलू उत्पाद में लगभग एक दशमलव बहत्तर प्रतिशत का योगदान करते हैं। भारत विश्व में टीके का अग्रणी उत्पादक है तथा हमारे देश में निर्यात में फार्मा फार्मा उत्पादों की हिस्सेदारी पाँच दशमलव नौ परसेंट नौ दो परसेंट हुई है। तो इसके संदर्भ में है भारत में उद्योग में। फिर भारत में सरकार द्वारा क्या पहले स्टार्ट की गई, जैसे S P I scheme for M S M E, इसे मार्च 2022 में 500 करोड़ रुपए की लागत से लॉन्च किया गया था, जो वित्त वर्ष 2021-22 से लेकर 2025 से 26 की अवधि तक लागू रहेगी। फिर आते हैं भारत में क्रिटिकल की क्रिटिकल की स्टार्टिंग मटेरियल या ड्रग इंटरमीडिएट या एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंटीग्रेशन के घरेलू विनिर्माण को बढ़ावा देने के लिए पीएलआई योजना, बल्क ड्रग फॉक्स को प्रोत्साहन देना, pharmaceutical promotion and development scheme का होना, फार्मा ब्यूरो का होना और प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना, जिसका उद्देश्य सभी के लिए गुणवत्तापूर्ण जेनेरिक दवाएं सस्ती कीमतों पर उपलब्ध कराना होता है। इसके संदर्भ में सरकार के द्वारा पहले शुरू की गई। फार्मास्यूटिकल कंपनियों से संबंधित चुनौतियों के बारे में पढ़ते हैं कि इसमें उच्च मूल्य वाली दवाओं के उत्पादन में वर्चस्व नहीं है तथा निर्यात में मामले में वॉल्यूम के आधार पर तीसरे और वैल्यू के आधार पर चौदहवें स्थान पर। फिर आता है घरेलू प्राइसिंग नीतियों में बार बार होने वाले बदलाव में निवेश और नवाचार के लिए अनिश्चितता पैदा करना। फार्मा उद्योग और अनुसंधान के विकास के मामले में खराब स्थिति नई दवाओं के विकास में बाधक होती है। एपीआई के लिए विदेशी बाजार का निर्भरता अधिक होना, क्योंकि 80 परसेंट एपीआई चीन से आयात किए जाते हैं। उत्पादन प्रक्रियाओं की सतत गुणवत्ता सुनिश्चित करना एक चुनौती है तथा बौद्धिक संपदा अधिकार की व्यवस्था भी स्थानीय फार्मा उद्योग के अनुकूल नहीं है। देश में दिए गए पेटेंट का लगभग 99 परसेंट स्वामित्व बहुराष्ट्रीय कंपनियों के पास होता है और इसी के संदर्भ में यह चुनौतियाँ खड़ी होती हैं और चुनौतियाँ हैं। अब इसके आगे किराए में देखते हैं कि इसमें उच्च इसको फार्मास्यूटिकल उद्योग को बढ़ावा देने के लिए क्या क्या हो सकते हैं भविष्य के लिए, कि उच्च मूल्य वाले फार्मास्यूटिकल उत्पादों का विनिर्माण करना, नवाचार तथा अनुसंधान एवं विकास के लिए वित्त पोषण को प्रोत्साहन देना, विनियामकीय ढांचे का परिवेशी को सक्षम बनाना तथा मूल्य निर्धारण संबंधी दबावों के समाधान करना कि सरकार उचित मूल्य निर्धारित करे और विकसित करने के लिए उद्योग के हितधारकों के साथ काम कर सकती है और यह निर्धारण उद्योगों की लाभ प्रवृत्ता और स्थिरता की आवश्यकता के साथ सस्ती दवाओं की आवश्यकता को संतुलित कर सकती है। इसके संदर्भ में है।
अब इसके संदर्भ में कुछ सुर्खियां आती हैं कि जैसे भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति की बैठक के बारे में। एमपीसी ने रेपो, रेपो रिपोर्ट में पच्चीस अंक, पच्चीस आधार अंकों की वृद्धि की है और इसमें रेपो रेट बढ़कर छः दशमलव पाँच परसेंट हो गई है। उच्च कोर या अंडरलाइन अंडरलाइनिंग मुद्रास्फीति को कम करने के उद्देश्य से रेपो रेट में वृद्धि हुई है। रेपो रेट, रेट वह दर होती है जो आरबीआई बैंकों को अल्प अवधि के लिए एक निधि प्रदान करती है। जो रेपो रेट में वृद्धि बैंकों की आरबीआई से उधार लेने से रोकती है तथा इसमें बाजार में पूंजी का प्रभाव कम होता है और इससे आरबीआई को मुद्रास्फीति को कम करने में मदद मिलती है। इसके संदर्भ में अब पढ़ते हैं मौद्रिक नीति समिति द्वारा लिए गए अन्य महत्वपूर्ण निर्णय के बारे में। इसके अंदर संदर्भ में भुगतान प्रणाली और भुगतान और निपटान प्रणाली के संदर्भ में कि भारत में आने वाले सभी यात्रियों को देश में रहने के दौरान मर्चेंट पेमेंट के लिए एकीकृत भुगतान इंटरफेस का उपयोग करने की अनुमति दी गई है। शुरुआत में उपयुक्त सुविधा चुनिंदा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे केवल जी ट्वेंटी के यात्री को ही दी गई थी, लेकिन प्रेजेंट में यह सुविधा सभी यात्रियों को दी गई है। फिर आता है मुद्रा प्रबंधन के संदर्भ में क्यूआर कोड आधारित कॉइन वेंडिंग मशीन के भारतीय रिजर्व बैंक और अन्य प्रमुख बैंकों की एक पायलट परियोजना है और यह एक कैशलेस सिक्का वितरण मशीन है जो कोई भी व्यक्ति एक क्यूआर कोड स्कैन करके यूपीआई से भुगतान करके कॉइन वेंडिंग मशीन से सिक्के निकाल सकेगा और इसके माध्यम से सिक्के लेने के लिए कागजी मुद्रा लेन देने और उसके प्रमाणीकरण की की आवश्यकता को समाप्त कर देगी इसके संदर्भ में। फिर आता है निवेशक, दूसरा टॉपिक आता है निवेशक संरक्षण के बारे में। निवेशक संरक्षण, सुप्रीम कोर्ट ने सेबी और सरकार से कहा है कि वह भारतीय निवेशकों की सुरक्षा के लिए एक मौजूदा ढांचे में न्यायालय को अवगत कराए और न्यायालय को यह आरोप आदेश दिया कि एक कारोबारी समूह पर एक स्टॉक में हेरफेर आरोपी पर दायर याचिका के मामले में आया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि शेयर बाजार अब केवल उच्च मूल्य वाले निवेशकों तक ही सीमित नहीं रह गया है, बल्कि इसके मध्यम वर्ग की भी भागीदारी देखी जा रही है और इसके अलावा कोर्ट में एक पूर्व न्यायाधीश को शामिल करते हुए बैंकिंग और प्रतिभूतियों में विशेषज्ञों का एक पैनल बनाने का सुझाव दिया गया है। अब आता है कि शेयर बाजार को भारतीय प्रतिभूति और विनियामक बोर्ड सेबी अधिनियम के तहत विनियमित करता है तथा इसमें मुख्य कार्य प्रतिभूतियों के निवेशकों के हित हितों की रक्षा करना। इसमें निवेशकों की सुरक्षा के लिए कुछ पहले स्टार्ट किए हैं, जैसे सेबी की पहले सेबी के अंतर्गत जो पहले स्टार्ट हुई हैं उसके अंतर्गत आता है कि आईपीओ लाने के लिए कंपनियों के प्रकटीकरण के मानदंड बनाए गए हैं। इनसाइडर ट्रेडिंग को रोकने के लिए एक रूपरेखा तैयार की गई है। क्रेडिट रेटिंग के लिए एक नया फ्रेमवर्क तैयार किया गया है और लघुत्तर व्यापार निपटान चक्र के लिए टी प्लस वन निपटान की अनुमति दी गई और स्कोर्स नामक एक वेब आधारित केंद्रीकृत शिकायत निवारण प्रणाली को शुरू किया गया है इसके संदर्भ में। अब इसके अंतर्गत अन्य बात ये आती है कि कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के तहत निवेशक शिक्षा और संरक्षक कोष की स्थापना की गई और यह कोष लाभांश, परिपक्व जमा आदि का दावा नहीं किए गए धन द्वारा वित्त पोषित होता है।
अब पढ़ते हैं सरकारी प्रतिभूतियों के बारे में। भारतीय रिजर्व बैंक ने सरकारी प्रतिभूतियों को उधार देने और उधार लेने के मसौदा मानदंड जारी किया है। इसका उद्देश्य सरकारी प्रतिभूति ऋण बाजार में व्यापक भागीदारी को सुगम बनाना है। इसकी विशेषताओं के बारे में, इसकी विशेषताओं के अंतर्गत पहले देखते हैं इसकी पात्रता, पात्र प्रतिभागी और अवधि के बारे में। पात्रता के बारे में इसमें केंद्र सरकार द्वारा जारी सरकारी प्रतिभूतियों को जीएसएल सौदे के तहत उधार देने या व्यापार करने के लिए पात्र है। इसमें ट्रेजरी बिल शामिल नहीं है और इसके विपरीत केंद्र सरकार और राज्य सरकार की ओर से जारी सरकारी प्रतिभूतियों का उपयोग जीएसएल के तहत जमानत के रूप में किया जाएगा। पात्र प्रतिभागी के संदर्भ में इसमें रेपो लेन देन के लिए वित्त संस्थाएं व संस्थाएं तथा वे जिन्हें आरबीआई ने अनुमोदित किया है। इसकी अवधि के लिए न्यूनतम एक दिन और अधिकतम नब्बे दिन होते हैं और एक जीएसएल लेन देन की उधार दी गई प्रतिभूतियां उधारकर्ताओं के लिए एक वैधानिक तरलता अनुपात हेतु पात्र होगी इसके संदर्भ में। अब आता है सरकारी प्रतिभूतियां केंद्र या राज्य सरकार द्वारा जारी व्यापार योग्य लिखित है एक इंस्ट्रूमेंट है जो ये सरकार की ऋण दायित्व को मान्यता प्रदान करती हैं, जिसमें सरकारी प्रतिभूतियां अल्पावधि की भी होती हैं और दीर्घावधि की भी होती हैं। इसमें केंद्र सरकार टी बिल्स या बॉन्ड या दिनांकित प्रतिभूतियां दोनों जारी कर सकती है और राज्य सरकारें केवल बॉन्ड या दिनांकित प्रतिभूतियां ही जारी करती हैं, जिसे राज्य विकास ऋण कहा जाता है इसके संदर्भ में। अब आता है बैंकों के विलय के संदर्भ में। बैंकों का विलय आरबीआई की एक रिपोर्ट के माध्यम से उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर अब तक भारत में हुए बैंकों के विलय का मूल्यांकन किया गया। इस मूल्यांकन के द्वारा निम्नलिखित मुद्दों को रेखांकित किया गया है, जिसके अंतर्गत विलय में अधिग्रहणकर्ताओं और जिनका अधिग्रहण हुआ है और उन दोनों को लाभ पहुंचा है। अधिग्रहण करने वाले की दक्षता में सुधार हुआ है तथा उसके उत्तरदायी कारक जैसे विविध भौगोलिक क्षेत्रों में उनका प्रवेश, बाजार आय और हिस्सेदारी में सुधार आदि। जिन बैंकों का अधिग्रहण हुआ है उनकी शेयरधारकों के मूल्य में वृद्धि के कारण उन्हें भी लाभ हुआ है इसके संदर्भ में। विलय और अधिग्रहण का क्या आशय है? यह आशय दो कंपनियों के बीच लेन देन के माध्यम से संयुक्त संस्था का रूप धारण करने से इसके कई रूप होते हैं, जिसके अंतर्गत पहला रूप आता है कि यह नई वैध संस्था बनाने के लिए दो कंपनियों का विलय या संयोजन होना चाहिए। दूसरा आता है एक कंपनी से दूसरी कंपनी द्वारा अधिग्रहण या एक मुफ्त रसीद होती है। अब आता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस या पे नाउ लिंकेज के बारे में। भारत और सिंगापुर में यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस और पे नाउ लिंकेज लॉन्च किया है या भारत के यूपीआई और सिंगापुर के पे नाउ को आपस में जोड़ दिया गया है। इनमें दोनों देशों के बीच क्यूआर कोड के जरिए बैंक खाते से जुड़े मोबाइल नंबर को दर्ज करके लिए रियल टाइम, टाइम में लेन देन कर सकते हैं। और सिंगापुर पहला देश बन गया है जिसके साथ भारत में सीमा पार पर्सन टू पर्सन भुगतान सुविधा शुरू की है और क्यूआर कोड के माध्यम से यूपीआई भुगतानों की सुविधा सिंगापुर में चुनिंदा मर्चेंट आउटलेट्स पर भी उपलब्ध है। अब पढ़ते हैं यूपीआई और पे नाउ का लिंकेज का इम्पोर्टेंस क्या है। इसके द्वारा तीव्र गति से लागत प्रभावी रूप से धन को भेजा या प्राप्त किया जा सकता है। इससे विशेष रूप से प्रवासी श्रमिकों और छात्रों सहित भारतीय डायस्पोरा लाभान्वित होंगे। इससे उपयोगकर्ता किसी अन्य भुगतान प्रणालियों का उपयोग किए बिना तुरंत फंड ट्रांसफर कर सकेंगे। यूपीआई को 2016 में भारतीय भुगतान निगम के द्वारा विकसित किया गया था और यह एक रियल टाइम भुगतान प्रणाली है जिसका उपयोगकर्ता आपस में बहुत से लेन देन के लिए लेन देन को आसान बनाता है। अब आता है पे नाउ सिंगापुर की एक त्वरित भुगतान प्रणाली है और यह प्रणाली उपयोगकर्ताओं को आपस में इलेक्ट्रॉनिक रूप से फंड ट्रांसफर करने की सेवा प्रदान करती है और यह सुविधा सिंगापुर में भागीदार बैंकों और गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थाओं के माध्यम से खुदरा ग्राहकों के लिए उपलब्ध है। इससे संबंधित सुर्खियों में देखते हैं कि आरबीआई ने भारत में आने वाले विदेशी यात्रियों के लिए स्थानीय स्तर पर भुगतान के लिए यूपीआई आधारित लेन देन की अनुमति दी है, जिसकी शुरुआत जी ट्वेंटी के देशों के यात्रियों से की जा रही है और पात्र विदेशी यात्रियों को अब व्यापारियों की दुकानों पर भुगतान करने के लिए UPI linked prepaid payment instrument wallet जारी किए जाएंगे, जिसके उदाहरण हैं स्मार्ट कार्ड, ऑनलाइन खाते, ऑनलाइन वॉलेट, स्ट्राइप कार्ड और पेपर वाउचर इत्यादि के माध्यम से। अब आता है बेनामी एक्ट के बारे में पढ़ते हैं। बेनामी एक्ट केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट द्वारा 2022 में दिए गए निर्णय की समीक्षा की और जिसमें बेनामी लेन देन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी तथा उसके 2016 के संशोधन में कई प्रावधानों को रद्द कर दिया। इन प्रावधानों के 2016 के प्रावधानों के माध्यम से 1988 में मूल बेनामी अधिनियम में संशोधन किया गया और इसमें धाराओं की संख्या 9 से बढ़ाकर बहत्तर कर दी गई है। बेनामी लेन देन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी में लेन देन को प्रतिबंधित करने और सरकार को बेनामी रूप से रखी गई संपत्ति की जब्ती का अधिकार प्रदान करने के लिए पारित किया गया था। इसके अंतर्गत आता है कि यदि संपत्ति को वैधानिक या वैश्व वैश्विक हैसियत में अपने अधीन रखा जा सकता है और इस कानून के दायरे में नहीं आती है। दूसरा आता है कि बेनामी लेन देन से तात्पर्य ऐसे किसी भी लेन देन से होता है जिसमें किसी व्यक्ति की संपत्ति हस्तांतरण किसी अन्य व्यक्ति द्वारा भुगतान किए गए या उपलब्ध कराए गए प्रतिफल के लिए किया जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने 2022 के निर्णय में कहा है कि उन्नीस सौ अट्ठासी के अधिनियम की धारा तीन किलो के क्लॉज दो के अंतर्गत मानी प्रकृति है तथा इस प्रकार यह असंवैधानिक है। यह संविधान के अनुच्छेद 20 के क्लॉज एक के अंतर्गत उल्लंघन करती है और यह उल्लंघन उनके संबंधित कानून पारित होने की तारीख से पहले किए गए अपराध के लिए दंडित करने से रोकता है तथा 1988 से 2016 के बीच लेन देन के लिए अभियोजन या जब्ती कार्यवाही को रद्द घोषित किया गया है इसके संदर्भ में, बेनामी अधिनियम के संदर्भ में। अब आता है इक्वलाइजेशन लेवी। इक्वलाइजेशन लेवी यह केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने इक्वलाइजेशन लेवी की प्रोसेसिंग के लिए एक मानदंड जारी किया है। ये प्रावधान इक्वलाइजेशन लेवी वितरण संबंधी केंद्रीकरण प्रसंस्करण योजना 2023 का हिस्सा है और यह योजना वित्त अधिनियम 2016 के तहत विवरण की प्रोसेसिंग से संबंधित होता है। वर्तमान में इक्वलाइजेशन लेवी विवरणों की प्रोसेसिंग की प्रक्रिया में कुछ कमी है और इसमें विशेष रूप से धन वापसी के लिए किए गए दावों के संदर्भ में कुछ अनिश्चितताएं भी पैदा हुई हैं। इक्वलाइजेशन लेवी एक प्रत्यक्ष कर होता है जो डिजिटल अर्थव्यवस्था पर लग, कर लगाने के लिए 2016 में प्रस्तुत किया गया था। इसे गूगल टैक्स भी कहा जाता है इसके संदर्भ में। अब इससे संबंधित कुछ मुख्य विशेषताएं हैं कि आयकर विभाग का केंद्रीकृत प्रोसेसिंग केंद्र इक्वलाइजेशन लेवी विवरणों की इलेक्ट्रॉनिक रूप से प्रोसेसिंग करेगा और प्रत्यक्ष संपर्क के बिना या फेसलेस संवाद के लिए एक नया प्रावधान इसमें जोड़ा गया है इसके संदर्भ में। अब आते हैं विवाद से विश्वास योजना सेकंड के मसौदे को अधिसूचित किया गया है इसके संदर्भ में। विवाद से विश्वास योजना मतलब कोई विवाद नहीं बल्कि विश्वास सेकंड इसका फेज है। इस योजना में सरकार और सरकारी उपक्रम के अनुबंधों से जुड़े विवादों को निपटने के लिए एक स्वैच्छिक समाधान योजना विकसित की गई है। इसमें अनुबंध से संबंधित ऐसे विवादों का निपटान किया जाएगा जिन पर मध्यस्थता निर्णय को किसी अदालत में चुनौती दी जाएगी और इस योजना के संबंध में घोषणा केंद्रीय बजट 2023-24 में की गई है और यह योजना 30 सितंबर 2022 के विवादों में शामिल किया गया है। इस योजना की मुख्य विशेषताओं के अंतर्गत आता है कि यह किन विवादों पर लागू होगा। इसके अंतर्गत यह उन विवादों पर लागू होगा जहां पर एक पक्ष या तो राज्य सरकार है या उसके निम्नलिखित निकाय है कि केंद्र की सभी स्वायत्त संस्थाएं, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक और वित्तीय संस्थान, केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के सभी उद्यम और केंद्र शासित प्रदेश, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली और उनके सभी एजेंसियां उपक्रम और मेट्रो ट्रेन एजेंसी संगठन जो भारत सरकार की 50% हिस्सेदारी है, इसमें इसका इंपॉर्टेंस होगा। इसके समाधान के उपाय में देखते हैं कि यह विवाद के लंबित रहने के का रहने के स्तर के आधार पर श्रेणीबद्ध निपटान की व्यवस्था की गई है। इसका कार्यान्वयन मार्क गवर्नमेंट मार्क ई मार्केट प्लेस के माध्यम से किया जाएगा। यह योजना केवल मध्यस्थता को शामिल करने के प्रस्ताव किया गया है, ना कि अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता को किया गया है। विवाद से विश्वास योजना फर्स्ट के बारे में पढ़ते हैं। यह फर्स्ट योजना यह वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग ने वस्तुओं और सेवाओं की खरीद से जुड़े पुराने अनुबंधों के मामले में सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों को राहत प्रदान की है विवाद से विश्वास योजना फर्स्ट के अंतर्गत। जो विवाद से विश्वास योजना फर्स्ट की घोषणा बजट भाषण 2023-24 में की गई थी और इस योजना को कोविड नाइन्टीन के कारण पिछले दो वर्षों में एमएसएमईज को सामने लाने वाली कठिनाइयों को दूर करने के लिए शुरू किया गया था और राहत अनुदान के लिए सरकारी ई मार्केट प्लस के माध्यम से की जाएगी इसकी निगरानी। अब आता है ग्रीन वॉशिंग से बचने के लिए ग्रीन बॉन्ड से संबंधित क्या करें और क्या ना करें की अधिसूचना जारी की गई है। यह सेबी ने ग्रीन वॉशिंग से बचने के लिए बॉन्ड से संबंधित क्या करें और क्या ना करें की अधिसूचना जारी की है। ग्रीन बॉन्ड ग्रीन बॉन्ड किसी भी संप्रभु संस्था या अंतर सरकारी समूह या गठबंधन या कॉर्पोरेट द्वारा जारी किए जाते हैं जिनका उद्देश्य बॉन्ड से जुटाई गई राशि का उपयोग पर्यावरण की दृष्टि से संधारणीय परियोजनाओं में करना होता है। ग्रीन वॉशिंग द्वारा ग्रीन बॉन्ड्स के संभावित दुरुपयोग को लेकर चिंता व्यक्त की गई है। वैसे तो ग्रीन वॉशिंग को सार्वजनिक परिभाषा में उपलब्ध नहीं है, फिर भी ग्रीन वॉशिंग का अर्थ किसी उत्पाद, सेवा या व्यवसाय संचालन की संधारणीयता के बारे में झूठे, भ्रामक, प्रमाण रहित या अधूरे दावे करना होता है। कोप 27 के दौरान संयुक्त राष्ट्र महासचिव ने ग्रीन वॉशिंग के प्रति जीरो टॉलरेंस नीति को अपनाने का समर्थन दिया है। ग्रीन वॉशिंग जारी करने और ना करने की संबंध में सेबी की अधिसूचना। इसके अंतर्गत इस तथ्य की सतत निगरानी करना कि व्यवसायिक गतिविधियों में संधारणीय और ये पर्यावरण के प्रति प्रतिकूल प्रभाव को कम कर रही हैं। कंपनियां हरित प्रभाव प्रथाओं को दिखाने के लिए भ्रामक लेबल या छद्म ट्रेड ऑफ उपयोगी नहीं करेंगी, साथ ही किसी शोध में चुनिंदा डेटा का प्रयोग भी नहीं करेंगे।
ग्रीन बॉन्ड के माध्यम से जुटाई गई निधियों के उपयोग से किसी अन्य पक्ष पर पड़ने वाले नकारात्मक प्रभावों का नामांकन मापन किया जाएगा और किसी तृतीय पक्ष संस्था द्वारा प्रमाणीकरण की झूठी रिपोर्ट को देकर असत्य दावे करने होंगे इसके संदर्भ में। अब आता है दक्षिण भारत पहली औद्योगिक गलियारा परियोजना। इस परियोजना का कार्यक्रम तुमकुरु कर्नाटक में राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा कार्यक्रम के एक भाग के रूप में किया गया। कृष्णापट्टनम आंध्र प्रदेश, तुमकुरु कर्नाटक, पोन्नुरी तमिलनाडु, एनआईसीपी के चेन्नई बेंगलुरु औद्योगिक गलियारे के तहत प्राथमिकता वाले नोड्स के रूप में इसकी पहचान की गई है। एनआईसीपी का लक्ष्य विश्व स्तरीय विनिर्माण सुविधाओं को बढ़ावा देना तथा भारत के भविष्य के भारत में भविष्य के औद्योगिक शहरों को विकसित करना है। साथ ही इनका उद्देश्य व्यापक उद्देश्य बड़े पैमाने पर विनिर्माण इकाइयों की स्थापना के लिए प्लग एंड प्ले अवसंरचनात्मक सुविधाएं प्रदान करना होता है। दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा इस तरह का एक पहला औद्योगिक गलियारा है जिसकी मंजूरी 2011 में दी गई थी और इसके बाद अमृतसर, कोलकाता, चेन्नई बेंगलुरु औद्योगिक गलियारा, विजाग चेन्नई, पूर्वी तट पर आदि पर निर्माण कार्य चल रहा है। अब पढ़ते हैं औद्योगिक गलियारे की आवश्यकता आखिर क्यों होती है। वैश्विक विनिर्माण, निवेश गंतव्य केंद्रों और सर्वश्रेष्ठ बुनियादी ढांचे के साथ स्मार्ट शहरों को बढ़ावा देने के लिए, देश में विनिर्माण क्षमता का उपयोग करने के लिए, मांग से पहले गुणवत्तापूर्ण बुनियादी ढांचे का निर्माण करके सकल घरेलू उत्पाद में विनिर्माण क्षमता के योगदान को बढ़ावा देने के लिए, औद्योगिक उत्पादन का विस्तार करने और रोजगार के अवसर बढ़ाने, कार्यबल के बेहतर रहन और सामाजिक सुविधाएं प्रदान करने के लिए इसकी आवश्यकता होती है। एनआईसीपी के इम्पोर्टेंस के विशेषताओं के बारे में पढ़ते हैं। विनिर्माण इकाइयों को तत्काल आवंटन के लिए भूमि खंड विकसित किए जाते हैं। पर्यावरण मंजूरी सहित वैधानिक मंजूरियां पहले से ही ली जा रही हैं और एकीकृत विकास के लिए राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यान्वयन ट्रस्ट की स्थापना की गई है इसके संदर्भ में। अब पढ़ते हैं मिलेट्स के लिए व्यापक समूह मानक के बारे में। मिलेट्स के लिए व्यापक समूह मानक को गठित किया गया है। यह मानक भारतीय खाद्य संरक्षण या मानक प्राधिकरण ने आठ गुणवत्ता मानदंडों को निर्धारित करते हुए पंद्रह प्रकार के मिलेट्स या मोटे अनाज के लिए व्यापक समूह मानक तैयार किया। ये मानक घरेलू और वैश्विक बाजार में अच्छी गुणवत्ता वाले मिलेट्स की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए सहायक है। समूह मानक के अंतर्गत बॉर्नयार्ड मिलेट, चोलाई, कुट्टू, रागी, फॉक्स टेल मिलेट, बाजरा, फोनियो मिलेट, लिटिल मिलेट और सोरघम या ज्वार सहित अन्य मिलेट्स इसमें लागू किए गए। आठ गुणवत्ता मानक इसके अंतर्गत आते हैं, जैसे नमी की मात्रा, यूरिक एसिड की मात्रा, बाहरी पदार्थ की मात्रा, अन्य खाद्य पदार्थ की मात्रा और डिफेक्ट्स आते हैं। जो घुन लगा अनाज, अपरिपक्व अनाज की, की अधिकतम सीमा, सूखे अनाज की अधिकतम सीमा इत्यादि इसके अंतर्गत आठ मानदंड। मिलेट्स को सुपर फूड भी कहा जाता है। ये छोटे दाने वाली खाद्य फसलों का एक समूह होता है और ये अत्यधिक सहिष्णु प्रवृत्ति की फसलें होती हैं और इन्हें उद्योग के लिए कम रासायनिक इनपुट्स की भी आवश्यकता होती है। एफ एस एस ए आई विनिमय 2011 में केवल ज्वार, रागी, बाजरा और अमरनाथ जो चौलाई जिसे मिलेट्स के रूप में मानक निर्धारित किए गए हैं, यह इसके संदर्भ में आठ मानदंड और इसका एक व्यापक समूह के बारे में बताया गया है। यहाँ पर हमारा इकोनॉमी से रिलेटेड टॉपिक फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। और भी इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।